आजकल मार्केट में ऐसे बहुत से ब्रोकर आ गए हैं जो आपको आपके ट्रेडिंग पर zero brokerage प्रोवाइड करते हैं। मतलब आपके डिलीवरी, इंट्राडे, फ्यूचर, ऑप्शन, इन सारे सेगमेंट पे आपके कोई भी चार्जेस नहीं लगते हैं। बिल्कुल जीरो कमीशन में आपका ट्रेड जो है एग्जीक्यूट हो जाता है, कोई भी ब्रोकरेज आपकी ट्रेडिंग पर नहीं लगाया जाता है। और इस video के अंदर में हम टॉप 4 zero brokerage app के बारे में बात करने वाले हैं और आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप इस video को पूरा देख लेना। चलिए video अपन स्टार्ट करते हैं। लिस्ट के ऊपर में जो पहला ब्रोकर है, ये ब्रोकर आता है कोटक महिंद्रा बैंक की तरफ से, जो कि है कोटक सिक्योरिटीज। इस ब्रोकर के बारे में आपको पता होगा कि इस ब्रोकर का एक zero brokerage plan है। अगर आप उस प्लान के साथ पे जाते हो तो आपके सारे सेगमेंट के ऊपर में, मतलब डिलीवरी, इंट्राडे, फ्यूचर, ऑप्शन, इन सारे सेगमेंट के ऊपर में अगर आप ट्रेड करते हो तो आपके ट्रेड के ऊपर में कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे। ये बिल्कुल जीरो कमीशन में आपका ट्रेड जो है एग्जीक्यूट हो जाएगा। लेकिन आपकी उम्र 30 साल से नीचे होनी चाहिए, तभी आप इस प्लान के साथ भी जा सकते हो। लिस्ट के ऊपर में जो सेकंड एप्लीकेशन है, उस एप्लीकेशन का नाम है flat trade application. Flat trade एक चेन्नई बेस्ड कंपनी है। अगर आप इस ब्रोकर के साथ पे जाते हो तो यहाँ पर भी आपको डिलीवरी, इंट्राडे, फ्यूचर, ऑप्शन, इन सब के ऊपर में कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे एज अ ब्रोकरेज। बिल्कुल जीरो कमीशन में आपका ट्रेड यहाँ पर एग्जीक्यूट हो जाएगा। लिस्ट के ऊपर में जो थर्ड ब्रोकर है, ये ब्रोकर आता है मिराई एसेट की तरफ से। इस ब्रोकरेज एप्लीकेशन का नाम है M stock application. M stock के ऊपर में आपको दो प्लान्स मिलते हैं, 149 का और 999 का। 999 प्लान के साथ में अगर आप लोग जाते हो तो यहाँ पर आपको डिलीवरी, इंट्राडे, फ्यूचर, ऑप्शन, इन सारे सेगमेंट के ऊपर में कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे as a brokerage. Zero commission में आप लोग यहाँ पर ट्रेड कर सकते हो और साथ ही ट्रेड को एग्जीक्यूट कर सकते हो। और लिस्ट के ऊपर में जो फोर्थ एप्लीकेशन है, ये एप्लीकेशन है शून्य एप्लीकेशन, जो आता है finvasia की तरफ से या फिर फिनवैसा की तरफ से। इस एप्लीकेशन के साथ भी अगर आप लोग जाते हो, ट्रेड करते हो डिलीवरी, इंट्राडे, फ्यूचर या फिर ऑप्शन में, तो इन सारे सेगमेंट के ऊपर में आपसे कोई भी चार्जेस नहीं लिया जाएगा एज अ ब्रोकरेज। बिल्कुल जीरो कमीशन या फिर zero brokerage में आप लोग अपना ट्रेड को एग्जीक्यूट कर सकते हो और ट्रेड यहाँ पर कंप्लीट कर सकते हो। अब आते हैं इस video के कंक्लूजन पे। इनमें से बेस्ट ट्रेडिंग एप्लीकेशन कौन सा है आपके लिए अगर आप zero brokerage के साथ में जाना चाहते हैं तो यहाँ पे मैं आपको एप्लीकेशन के बारे में नहीं बताऊंगा। यहाँ पर मैं आपको zero brokerage एप्लीकेशन का डार्क सीक्रेट बताने वाला हूँ या फिर काला सच बताने वाला हूँ। अब आप में से जितने भी लोग इस video को देख रहे होंगे, कहीं ना कहीं आप अपने ब्रोकरेज के पैसे को बचाना चाहते होंगे, तभी आपने इस video के अंदर में क्लिक किया होगा। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि इनमें से ज्यादातर एप्लीकेशन में आपको हैंगिंग प्रॉब्लम या फिर लैगिंग प्रॉब्लम मिल जाती है। और जब आप इन एप्लीकेशन के साथ पे जाते हो, वहां पर ट्रेड करते हो और अपने हार्ड अर्न मनी से वहां पर ट्रेड करते हो, और इनमें से अगर कोई भी एप्लीकेशन हैंग हो जाता है या फिर लैग हो जाता है तो आपके जो हार्ड अर्न मनी होंगे वो बिल्कुल रिस्क में आ जाएंगे। रिसेंटली finvasia का जो शून्य एप्लीकेशन है उसके ऊपर में कस्टमर्स को दिक्कत आई थी। सुबह से ही ऐप ग्लिच था, इवन जिन्होंने पहले से ट्रेड लेकर रखा हुआ था उनका तो वहां पर लॉस भी हो गया था। और साथ ही कुछ ऐसा ही प्रॉब्लम आपको कोटक सिक्योरिटीज के ऊपर भी मिल जाता है। इस पर मैंने video भी बना के रखा हुआ है, इसके रिव्यू के ऊपर में आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हो। साथ ही फ्लैट ट्रेड और एम स्टॉक के ऊपर भी मैंने video बना के रखा हुआ है, लिंक आपको दोनों का डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। ये जितने भी ब्रोकरेज प्लेटफॉर्म होते हैं, चाहे आप फुल सर्विस ब्रोकर की बात करें, चाहे हम डिस्काउंट ब्रोकर की बात करें, या फिर अगर आप किसी बैंकिंग ब्रोकर की बात करें, तो ये सभी आपके ब्रोकरेज से पैसे कमाते हैं। और अगर कोई ब्रोकर आपको zero brokerage प्रोवाइड कर रहा है तो आप ये सोचिए कि वो पैसे कैसे कमाएगा। और कहीं ना कहीं जो भी चीज़ आपको फ्री में दी जाती है, कहीं ना कहीं वो आपसे ही वसूली जाती है।
और ये video कोई भी हेट video नहीं है किसी भी ब्रोकर के ऊपर में, मेरा जो ऑनेस्ट रिव्यू है या फिर ओपिनियन है वो मैं आपको बता रहा हूँ।
और हाँ, आप ब्रोकरेज बचा बचा कर भी कितना ही पैसा बचा लोगे, और वो भी तब जब आपका main hard earned money risk पे लगा है।
बाकी अगर आप इन एप्लीकेशन को ट्राई करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं आपको इन एप्लीकेशन को सिर्फ ट्राई करने के लिए बोलूंगा। लेकिन अगर आप इनमें से कोई एप्लीकेशन को अपना मेन demat account रखना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं आपको इसके लिए मना करूंगा।